नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मकर संक्रांति के दिन इस मंत्र को बोले देना, सात पीढ़ियां तक धन खत्म नहीं होगा। दोस्तों, मंत्र जाप करने से दुख, भय, चिंता समाप्त हो जाता है और मंत्र के प्रभाव से आज भी कुछ कार्य किए जा सकते हैं। हमने कई वीडियो में बताए हैं कि संकट आने पर बड़े-बड़े देवी देवताओं ने भी मंत्र का जाप किया है। चौदह जनवरी यानी मकर संक्रांति के दिन अगर कोई भी व्यक्ति ये निम्न मंत्र इस वीडियो में बताऊंगा, अगर इसका जाप मकर संक्रांति के दिन करते हैं तो जीवन में सिर्फ जो भी चीज़ चाहिए वह चीज़ प्राप्त होनी शुरू हो जाते हैं। और मैं आप लोगों को ये गुप्त मंत्र बताऊंगा, इसका प्रभाव अति तीव्र है और अति शीघ्र फल भी मिलता है। इसका प्रभाव कभी विफल नहीं जाता। ये रामबाण की तरह काम करते हैं। जिस प्रकार एक बार रामबाण छोड़ा जाए तो अपने निशाने को भेद कर आता है, ठीक उसी प्रकार जो मैं मंत्र आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा ये अपना बिल्कुल ही कार्य करने के बाद ही, ये ऐसा नहीं कि आपके कार्य ना करें, बिल्कुल ही आपके कार्य को करेगा। पूर्ण रूप से उस कार्य को करने के बाद ही ये अपना प्रभाव को समाप्त करेंगे। इतना ज़्यादा प्रभावशाली मंत्र है। और मैं आप सभी दर्शकों को एक बात बताना चाहूँगा कि मंत्र की महिमा अथाह है। मंत्र की महिमा अथाह होती है। मंत्र के प्रभाव से अगस्त मुनि ने समुद्र के पानी को पी गए थे। मंत्र के प्रभाव से स्वयं ब्रह्मदेव ने सृष्टि के निर्माण किए थे और मंत्र के प्रभाव से समस्त संसार चल रहे हैं। तो दोस्तों, मंत्र में बहुत शक्ति होती है। बड़े-बड़े देवी देवताओं, ऋषि मुनियों को अपने आपने देखा होगा कि मंत्र के प्रभाव से श्राप देते हैं और वरदान भी देते हैं और वो फलीभूत भी हो जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो मंत्र बताऊंगा, इस मंत्र को चौदह जनवरी यानी कि मकर संक्रांति के दिन जपना है। जब भी आपको जितना समय मिले मकर संक्रांति के दिन अगर इस मंत्र को जपते हैं तो आपको धन चाहिए तो धन प्राप्त होंगे। अगर आप निरोगी रहना चाहते हैं तो आप चाहते हैं कि निरोगी रहूं, मुझे किसी भी प्रकार की कोई बीमारी ना हो या फिर बीमारी से पीड़ित हैं तो वह बीमारी ठीक हो जाए तो वह आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी आने वाली सात पीढ़ियां आपको धन की कमी ना हो या धन खत्म ना हो तो आपको धन मिल जाएगा। यानी आपके मन में जो भी दबी हुई इच्छाएं हैं वह पूर्ण होगी। और केवल एक दिन ही इस मंत्र का जाप करना है, केवल चौदह जनवरी मकर संक्रांति के दिन। तो दोस्तों, ये मंत्र कुछ इस प्रकार से है। भगवान सूर्य नारायण का ये मंत्र है। इस मंत्र से आपको हर चीज प्राप्त होगी, क्योंकि भगवान सूर्य नारायण को जीवित देवता और जागृत देवता कहा जाता है, क्योंकि सूर्य नारायण ही एकमात्र ऐसे देवता हैं जो कि समस्त संसार का भ्रमण करते हैं और समस्त संसार को अपनी आंखों से देखते हैं। हमारे दुख तकलीफ, हमारे जीवन में प्रत्येक परेशानी को देखते हैं और हमारे कष्टों का निवारण भी, निदान भी करते हैं। अगर हम थोड़ी सी पूजा करते हैं तो भगवान सूर्य नारायण प्रसन्न हो जाते हैं।
तो मंत्र कुछ इस प्रकार से है। मंत्र है ओम हराम ह्रीम हरोम भास्कराय नमः। एक बार फिर से सुन लीजिए, ओम हराम ह्रीम ह्रोम भास्कराय नमः। और आपको धन चाहिए तो बोलना है धनम देही फट स्वाहा। धन के लिए अगर आप चाहते कि सात पीढ़ियां तक धन खत्म ना हो तो फिर थोड़ा सा और आगे बोल दीजिए, यानी कि आप जब बोलेंगे ओम राम ह्रीम ह्रोम भास्कराय नमः, तो फिर आप आगे बोल दीजिए धनम देही फट स्वाहा। आगे इतना और बोल दीजिए, फिर देखें कैसे चमत्कार होता है। धन की कमी कभी नहीं होगी, सात पीढ़ियां तक धन की कमी नहीं होगी। तो मकर संक्रांति के दिन इस मंत्र को बोल दीजिए बस, फिर देखें कैसे चमत्कार होता है। जय सूर्यदेव।